अब इसको बिना कोले वाई टीशिट में कहा लगा थे भाई जैन दोस्तों क्या हाल है तो इसे कहते हैं ताला लोक सिक्योर्टी लोक इससे जादा सिक्योर ये तब नहीं होता अगर इसमें कोई वाई-फाई कनेक्शन या इंटरनेट कनेक्शन के थुरू ये काम करता ना तो किसी भी यूटूबर के अगर आप टेक यूटूबर के वीडियो कोमेंट बॉक्स में जाएंगे तो ये वाला मिली जाएगा आज कल ये ज्यादा चल रहा है जब से ये क्लीनर वाला मुद्दा हैलाइट हुए इस पर मैंने अल्रेडी एक वीडियो में बात किया हुआ था कोई भी कमपनी हो चाहिए स्मार्टफोन की है कोई और अगर उसकी प्राइविसी एंट टेम्स और कंडिशन देखनी है स्मार्टफोन है तो मुवैल में दिख जाएगा नहीं तो जैसे ये शाओमी है तो शाओमी इंडिया की वेफसाइट में उपन कर रहा हूँ सैमसंग इंडिया एपल इंडिया है न तो जैसे ये शाओमी का है बही कौन सी इनफोर्मेशन उठाते है कैसे उठाते है क्या इनके सिक्योर्टि ये पॉलिसी मैंने इनका पढ़ा सिमिरली मैंने सैमसंग का पढ़ा इतना बड़ा यहाँ भी है काफी डीटेयल में और ऐसा ही मैंने क्या किया Apple का भी यहां पर जो privacy and issues है ना इसको भी मैंने काफी सारा पढ़ने ही कोशिश किये और मताग गया घूम फिर के सब का कहना एक ही है सब के सब का जो थोड़ा थोड़ा इसमें change है ऐसा नहीं कि 100% सेम है और यह privacy जो time to time हमना change कर देते हैं लोग बहुत चालो है जैसे कोई government का rule change हुआ है या कुछ हुआ तो यह लोग इसको change भी कर सकते है time to time है ताकि आपको जो बढ़ी है experience मिले एक लाइन सेमसंक ने बड़ी अच्छी लिखी हुई है कि हम आपके न जो privacy information है इनको secure करने के लिए बड़ी मैनद करते हैं हर तरीके से encryption वगारा सारे सारा लेते हैं बाकी भी करते हैं यहां पर लिखा हुआ कि कोई website या internet transition computer system या wireless connection जो होता है ना completely secure नहीं होता बड़ी अच्छी बात लिखी है पहले भी का हुआ internet future है लेकिन secure नहीं इनको आप detail में पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं और जो government के rule होते हैं उनके अंडर ये लोग काम करते हैं ऐसा सब लिखा रहता है लेकिन एक चाही याद रखना जितना लि nox security use करते हैं जो एक security को next level पे ले जाता है यह hardware और software का combination होता है अगर आइफोन की बात करें ऐसी 2020 में क्या मिलता है physical fingerprint scanner मिलता है ना home button में यहाँ पे इनों देखो clear लिखा हुआ है कि यह जो fingerprint data है ना इसको हम आपके device में store करते हैं यह apple server या फिर i cloud में store नहीं किया जाता कि वो आपको clear चीजों को define कर रहे हैं और next बात Google खुद भी आपके ना सारे phone की जो Google की application है सारे permission सारे phone की permission ले ले लेता है और यह पहले जहोन रहता है लेकिन Google की privacy policy को एक Chinese brand के privacy policy से अगर आप compare करते हो तो तो वही बात होगी TikTok को YouTube से compare करना Google वाले क्या करते हैं आप phone में जा setting में जाके authorization revoke option मिलता है वहाँ पे ऐसे security app को बंद कर दोगे तो वो data collect करके server पे upload नहीं करता मैंने बताया था बट यह सभी phone में off भी नहीं हो रहा है जो पुराने phone उसमें off नहीं हो रहा है लेकिन problem यहाँ off करने में नहीं है फ़ली बात तो security app के जूरत नहीं है सब देते ह आज के लेंडर वाले समसंग भी देता है डिवाइस maintenance में जाएंगे ना तो मेकफे के थ्रू यह लोग एक security प्रवाइट करते हैं लेकिन उसको आप इनेबल करो या ना करो आपके उपर है और उसको आप disable भी कर सकते हो इनके साथ क्या है कि जब इनको पता है कि चीता मुव मुवाइल की application है तो चाहे Realme, Oppo, Vivo या फिर Xiaomi हो यह लोग चीता मुवाइल की अगर आप history पढ़ोगे ना इनका मतलब security से दुश्मनी है तो इस तरह से लोग काम करते हैं तो जब आपको पता है एक अच्छे brand की निशानी होती है कि आप उनको क्यूज करोगा बाई जब आ आया गया है कि हां इस तरह से लोग scam करते हुए या फिर मतलब information server पर upload करते हुए पकड़े गए हैं कुछ लोग कहेंगे Xiaomi पर जबरदस्ती बात की जाती है Google या फिर Apple के साथ यह लिए चीजे चुपाई जाती है मतलब मैं बताता हूँ कैसे Apple एक बहुत बड़ी company है Google एक बह बड़ होगा ना इसको भी लोग पता लगाने में लगे रहते हैं जैसे Xiaomi का ब्राउजर वाला सीन हुआ था ना सर्वर पे data upload करता था Forbes में रिपोर्ट आई थी तो उसी तरीके से यहां पर भी लोग ना ऐसे लगे रहते हैं कि कब कोई कमी मिले लेकिन क्योंकि यह इतने पाई जाती और वहीं पर दूसरा पॉइंट यह जो नोर्मल आत्मी है चाहे वो गाहों का हो चाहे वो शहर का हो इससे फरक नहीं पड़ता बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं फोन को क्या करते हैं मस्त कैमरा यूजर करते हैं फेस्बूक वगरा चला लेते हैं उसके बाद और क्या करते हैं यूटूब वगरा देख लिए ये लोग परसनल जैसा कुछ काम नहीं करते हैं फोन में तो इनको इतनी ज़्यादा टेंशन लेने की जूरत नहीं है अले कि information इतनी भी है लेकिन ये लोग मतलब सूचते भी नहीं उस लेबल का लेकिन जैसे आप कुछ परसनल काम करने ला जाते हो, जैसे मैं अपना YouTube अकाउंट भी एक smartphone से manage करता हूँ, तो मुझे security के लिए थोड़ा और aware रहना पड़ता है, कुछ और जरूरी steps लेने पड़ते हैं, तो इस तरह से होती हैं, चीजे लाइक अगर मेरे phone में UC browser डल जाएगा, share it डल जाएगा, true caller डल जाएगा, मैं उस phone को fake दूँगा, ठीक है न, और भाइ, इन companies का ये भी कहना है कि हम आपके data को China server पे नहीं भेजते हैं, मतलब ऐसा कुछ नहीं है, हम सिर्फ इंडिया में रखते हैं, बट ये चीजे तो कोई भी company कह सकती है, चाहिए जो Samsung ने privacy policy लिखा या जो Apple ने लिखा हुआ है, ये सारी चीजे न मतलब ऐसे 100% लिखने ही दी गई है, कि हाँ, जो कह दिया वही होता है ये कोई ये वाला लोक नहीं है, वो internet वाला लोक है, है ना अब एक और स्वाल आता है, Xiaomi जैसे क्या करते हैं, एड देते हैं, स्मार्ट फोन में ताकि पैसा थोड़ा ज्यादा earn कर सकते हैं, क्योंकि phone assets पर सस्ते होते हैं, ज्यादा specification देते हैं, ठीक है, agree, लेकिन आप bloatware के नाम पे UC जैसे कमाने के लिए, गंदे add देने का क्या मतलब है, गंदे add से ज्यादा कमाई होते हैं, तो ये चीजें एक phone की reputation को down करती हैं, और इसको असानी से उठाया जा सकता है, आप security के नाम पे cleaner की जगा कुछ और दे सकते थे, आप bloatware के नाम पे उन bloatware को मत दो, जो security के लिए risk है, और में मुद्दा, क्या हमारे data को China server पे upload किया जाता है, या फिल हमारे data को leak करते हैं, data को use करना अलग बात है, वहर company करती है, leak करने को उपर देखो, कोई proof नहीं है, 100% तो मैं भी नहीं कहूंगा, Chinese brand से आईफोन ज्यादा secure है, yes definitely, क्या Chinese brand से जो Google की privacy policy पे हम ज्यादा विश्यास कर सकते हैं, yes कर सकते हैं, क्या Chinese brand से हम Samsung पे security के मामले की बात कर रहा हूँ specification और अगरा को अब जानते ही हो इनका क्या है हम ज़्यादा विस्वास कर सकते हैं yes, Samsung पे ज़्यादा विस्वास कर सकते हैं तो क्या Xiaomi का phone एकदम secure नहीं है इसको खरीदे ना, मैं यह नहीं कह सकता जा रहा है, वो चीज़े तो नहीं है ना अगर वो चीज़े होती तो मैं यहां क्यों बैठा होता है मैं कुछ और कर रहा होता, लेकिन अगर आप एक normal user है इनको आप पता है कि phone में इतना कुछ personal आप नहीं करते तो definitely भाई, इनका जो सस्ते quality का browser मत यूज़ करो, या इनके account और मत बनाओ, इनकी Chinese applications मत यूज़ करो, share it, कभी install मत करो, मत open करो इनकी security application, कभी भी, तो इन चीज़ों को follow करके आप अपने आपको security को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि security तो हर brand के साथ लेना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि कोई brand है, महंगा brand ले लिया तो कोई information आओ सनम, जाओ सनम, होली बात हो जाए, ऐसा नहीं है, totally depends आपके उपर, और ये भी सच है कि अगर 15,000 में किसी को best gaming करनी है, ऐसे must gamer है, तो उसके पास Chinese brand के option मिल जाते है, Redmi Note 8 Pro हो, Redmi Note 9 Pro Max हो, Poco X2 हो, तो इस तरह से भाई आपको सोचना होगा, मैंने कुछ practical चीज़ों क साथ समझाई सकता हूँ, उपने experience से, बस, तो ये वीडियो सिर्फ ना, आपकी demand पर थी, तो ये phone secure है भी, और नहीं भी, depend करता है, आपके उपर कैसे काम कर रहे हो, ठीक है ना, और अगर वीडियो पसंद आए ये वीडियो को, like, share, subscribe जो करना, चैनल पर, मस्त मस्त वीडिय मैं मिलता हूँ, अगले वीडियो में